Hello friends, welcome back to the channel super ideas. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। E M I moratorium two point O यानी कि आप सभी को पता है कि आर बी आई की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग आर बी आई ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि जो E M I moratorium है जो पहले तीन महीने के लिए था, मार्च, अप्रैल और मई, वो ऑफिशियली अगस्त दो हज़ार बीस यानी कि जून, जुलाई, अगस्त तीन महीने के लिए और बढ़ चुका है। तो अगर आप स्टैंडर्ड चार्टर्ड के कस्टमर हैं तो कैसे आपको अप्लाई करना है ई एम आई की छूट के लिए, वही हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको चैनल पर एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी मॉरेटोरियम के नाम से, वहां पर हमने आप लोगों के लिए लगभग सभी बैंक के लिए जो मॉरेटोरियम है वो वीडियो डाली है। जिन जिन लोगों ने डिमांड की है हमने वो सभी वीडियोस वहां पर हैं। अगर आप भी किसी और बैंक से हैं जो आपको वीडियो अगर चैनल पर नहीं मिलती है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, हम आपके लिए वो वीडियो भी जल्द ही लेकर आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आप लोगों ने मॉरेटोरियम को अप्लाई किया था मार्च, अप्रैल, मई, तो इस तरीके से आपको एक एस एम एस भी आया होगा जो लिखा है, dear valued client, the moratorium facility on your Standard Chartered credit card bill has been extended till thirty first August two thousand twenty. तो अगर आप स्टैंडर्ड चार्टर्ड के कस्टमर हैं तो आपको ऑलरेडी मैसेज के जरिए इन्फॉर्म कर दिया गया होगा। तो उन्होंने आगे भी दिया है कि under the moratorium only late payment fees charges will be waive off, interest and other applicable charges will be continue to occur on your outstanding balance and fresh purchases. अगर आप कोई भी नई खरीदारी करते हैं या फिर आपके पे कोई ई एम आई चल रही है उसका इंटरेस्ट आपका चल रहा है, या आपकी कोई भी किसी भी तरीके का कोई चार्जेस है तो वो आपका कंटिन्यू लगेगा। बस ये है कि मॉरेटोरियम में आपकी लेट पेमेंट फीस नहीं लगेगी और ना ही आपके सिबिल स्कोर पर कोई असर होगा। तो देख लेते हैं कि स्टैंडर्ड चार्टर्ड की वेबसाइट पर क्या गाइडलाइंस हैं हमारे अब जो अगस्त दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस तक मॉरेटोरियम टू के लिए। ये वेबसाइट है जो आप देख सकते हैं, इसमें आप फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चन देख सकते हैं। तो जो लोग हैं वो पहले देखेंगे कि यहाँ पे मई लिखा है, तो मैं बता दूं कि twenty third May two thousand twenty को अनाउंस हुआ था, तो इसीलिए ये यहाँ पर लिखा गया है। In accordance with COVID nineteen regulatory package notification dated seventeenth March two thousand twenty, यानी कि जो सत्ताईस मार्च को अनाउंस हुई थी उसमें तीन महीने का था। उसके बाद एज पर रिवाइज जो आर बी आई की गाइडलाइंस आई थी तेईस मई को, उसमें आपका जून फर्स्ट से लेकर थर्टी फर्स्ट अगस्त तक moratorium two point O start कर दिया गया था।
तो all the card holders who had availed or had opted in the moratorium one point oh, moratorium will be automatically extended to them, जो मैंने आपको एस एम एस के जरिए भी दिखा दिया है किस तरीके का आपको वो मैसेज आया होगा। जो अदर कार्ड होल्डर हैं जिन्होंने अपने करंट में who are current as of uh, May thirty first two thousand twenty, they will not need to specifically opt in for availing the moratorium by sending an S M S in accordance with the instruction provided by the bank from time to time. तो अगर आपने moratorium वन लिया था तो आपको अब दोबारा से जो है मैसेज करने की जरूरत नहीं है, आपको दोबारा से ऑप्ट इन करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली एक्सटेंड हो जाएगा और आपको मैसेज के जरिए नोटिफिकेशन भी आ जाएगी। लेकिन अगर आपने लिया था moratorium और अभी आप उसको बंद करना चाहते हैं तो आप अपनी पेमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। अब ये तो हो गए दो केस। तीसरा केस क्या है कि अगर आपने moratorium तीन महीने के लिए नहीं लिया लेकिन आप अब लेना चाहते हैं तो उसका क्या प्रोसेस रहेगा वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट एफ ए क्यूज हैं, जो भी एफ ए क्यूज आपको लगता है कि पूछे जा सकते हैं वो उन्होंने डाले हुए हैं। तो what is the relief R B I has provided under COVID nineteen regulatory package? R B I ने रिलीफ क्या दिया है, मैंने आपको बता दिया, पहले तीन महीने का था, उसके बाद फिर जो है इकतीस अगस्त तक बढ़ा दिया गया। आर बी आई की गाइडलाइंस का यहाँ पर लिंक दिया गया है, आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको आर बी आई की नोटिफिकेशन भी दिखाई दे जाएगी। Is it applicable to all card holder of Standard Chartered Bank? तो जो भी कार्ड होल्डर हैं, जो बैंक अप्रूव्ड पॉलिसी है, एलिजिबल है, वो सब एलिजिबल है। तो eligible card holder will be informed, उनको moratorium के लिए इन्फॉर्म कर दिया जाएगा और ऑप्ट इन फैसिलिटी के लिए भी वो अवेल कर सकते हैं। As a card holder I have already opted for moratorium one, do I need to opt in again? ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है, अगर आपने ली थी moratorium तो वो ऑटोमेटिकली एक्सटेंड हो जाएगी। तो as a card holder of Standard Chartered Bank how do I opt in? तो आपको ऑप्ट इन कैसे करना है, ये वाला एफ ए क्यू आप लोगों के लिए थोड़ा सा मैंडेटरी है, जरूरी है जानना। तो बैंक आपको एस एम एस के जरिए और ईमेल के जरिए एलिजिबल जो भी कार्ड होल्डर हैं उनको नोटिफिकेशन देगा ऑप्ट इन के लिए। अब आपको ऑप्ट इन कैसे करना है, आप एस एम एस कर सकते हैं ऑप्ट इन, और ये एस एम एस आपको सेंड कर देना है five seven five seven five पर। जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उससे आप शेयर करेंगे, उससे ये एस एम एस सेंड करेंगे। दो तीन दिन तक आप वेट कर सकते हैं, तो मैंने मतलब मैक्सिमम अड़तालीस आवर्स में आपको रिप्लाई आ जाना चाहिए। एक कंफर्मेशन आता है आपको कि ये स्टार्ट हो चुकी है। बाई चांस मान लीजिए आपको कंफर्मेशन नहीं आता है तो दो तीन दिन बाद फिर से एस एम एस करके देख लीजिए, फिर वो आपको बता देंगे you have already opt in. तो घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि काफी लोग जो है पैनिक हो जाते हैं कि यार मैंने मैसेज भेज दिया, मेरा बिल डेट भी ड्यू है, लेकिन अभी तक कोई ऑप्शन नहीं आया, कोई मैसेज नहीं आया। तो आप दोबारा से एस एम एस करेंगे तो वो आपको इन्फॉर्म कर देंगे।
या फिर आप रजिस्टर now icon आता है आपके ईमेल में जो आएगा तो उस पर भी आप क्लिक करेंगे तो वहां पर भी आप रजिस्टर कर सकते हैं। Card holder needs to opt in by thirty June, आपको तीस जून से पहले पहले कर लेना है मोरेटोरियम लेने के लिए। अब आपको ये बात ध्यान रखनी है, अगर आप डिफरेंट डिफरेंट बैंक के क्रेडिट कार्ड यूज करें तो आपने देखा होगा कुछ बैंक आपको ऑप्शन दे रहे हैं कि आप मंथली मोरेटोरियम ले सकते हैं, लेकिन स्टैंडर्ड चार्टेड का आपका थ्री मंथ्स का ही है, तो आपको तीस जून से पहले अप्लाई करना है ताकि आपको जून से लेकर अगस्त तक की मोरेटोरियम आपको मिल जाए। As a credit card holder आपको मोरेटोरियम कैसे अफेक्ट करेगी वो हमने देख ही लिया कि आपकी जो सिर्फ वे ऑफ होगी वो होगी सिर्फ आपकी लेट पेमेंट, लेकिन जो भी आपके चार्जेस है, ओवर लिमिट फीस है, annual renewal fees, reward redemption fees, overseas transaction, जो भी अप्लाइकेबल होगा वो आपका लगता रहेगा। मोरेटोरियम कैसे वर्क करता है, कोई भी लेट पेमेंट फीस चार्जेस है वो आपकी वो हो जाएगी, वे ऑफ हो जाएगी, आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी to continue to pay during moratorium, आप पे कर सकते हो, जो इंटरेस्ट है अनपेड आउटस्टैंडिंग पे वो आपका लगता रहेगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं, मान लीजिए तीस मार्च को आपकी आउटस्टैंडिंग बनी पंद्रह हजार रुपए, तो आपने अठारह जून को पेमेंट कर दी पंद्रह हजार रुपए, तो आपकी आउटस्टैंडिंग कुछ बची नहीं है, अब आपका क्लियर है। लेकिन सिनेरियो टू में क्या किया आपने, आपकी बनी पंद्रह हजार की स्टेटमेंट और आपने तीस परसेंट यानी कि पैंतालीस सौ रुपए, साढ़े चार हजार रुपए आपने पे कर दिए। तो अब तीस जून को आपकी आउटस्टैंडिंग कितनी है, कितनी है दस हजार पांच सौ रुपए। उस पर इंटरेस्ट कितना लगेगा आपका, दस मार्च से लगेगा छह सौ तीस रुपए, जी एस टी लगेगी, तो टोटल अब आपकी आउटस्टैंडिंग बच जाएगी ये ग्यारह हजार दो सौ तैंतालीस, ठीक है। उसके बाद फिर आपने पार्शली पेमेंट कर दी तो वो इंटरेस्ट लग के आपका ये कैलकुलेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। थर्ड केस है आपने पेमेंट की नहीं तो आपकी पंद्रह सौ रुपए और उस पर फिर आपका जो है पेमेंट लग गया, जी एस टी लग गई, इंटरेस्ट लग के three point four nine percent charge आपका, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, तो उसके अकॉर्डिंग ये आपका लगता रहेगा। मोरेटोरियम कंप्लीट होने के बाद क्या होगा, all statement generated after the moratorium period with effective September first से आपकी जनरेटेड हो जाएंगी। तो minimum amount due will be applicable to keep card in good standing, तो आप मिनिमम तो पे कर ही सकते हो, या फिर भी आपको ऑप्शन होगा टोटल अमाउंट ड्यू, या आप टोटल अमाउंट ड्यू है वो पे कर सकते हो जो आपका जनरली होता है। अगर आपको बीच में स्टॉप करनी है तो आपको क्या करना होगा, अगर आपको बीच में स्टॉप करनी है तो आप कभी भी अपनी मिनिमम अमाउंट ड्यू पे कर सकते हैं और वो आपकी स्टॉप हो जाएगी और फिर आप उस पर पेमेंट शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा भी और भी सारे ऑप्शंस, आप पेमेंट कैसे कर सकते हैं ये यहाँ पर डिटेल्स हैं, या और भी कोई जो आपको लगता है कि कैसे आपके कोई भी एफ ए क्यू आ सकते हैं, कोई और चीज है तो आप इस एफ ए क्यू में जाकर देख सकते हैं। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया स्टैंडर्ड चार्टर्ड के बारे में। इसके अलावा भी काफी बैंकों की वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी, चाहे एक्सिस है, आपका H D F C bank, R B L bank, आपका एस बी आई बैंक, या फिर कोई भी आपकी ऐप हो जिससे आप पैसा ले लेते हैं उधार, धनी ऐप है आपकी, जैसे इंडिया बुल्स है आपकी, हाउसिंग फाइनेंस है, मनी व्यू है, क्रेडिट भी है, इस तरीके के काफी वीडियो आपको चैनल पर मिलेंगे। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों। अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरीके की कोई भी वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल जाए। तो आज की वीडियो में था इतना ही, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे हम नए टॉपिक के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.